तो आज के इस वीडियो में हम एक बड़ा कॉपस क्रियेट करने या नेक्स टेन इयर्ज में वेल्दी बनने के तरीके जानेंगे अगले 10 साल में आप अपनी money game को पूरी तरह बदल सकते हैं अगर आप खुद को discipline रखते हैं, strategy पर बने रहते हैं और right products में invest करते हैं तो शुरू करने के लिए 3 major चीज़े हैं जो decide करेंगी कि आप किसी particular time period में कितना पैसा कमाएंगे इसलिए इस वीडियो में हम precise 10 साल के time period के बारे में बात करेंगे तो ये 3 चीज़े कौन सी हैं आईए एक एक करके समझते हैं आप किसी investment को grow करने के लिए कितना time देते हैं ये decide करता है कि आप कितना corpus बनाएंगे जितना ज़्यादा time देंगे पैसा उतना ज़्यादा accumulate होगा and vice versa Now look at your screens So what is happening here अगर आप हर महीने 10,000 रुपे invest करते हैं और आप उस पर 12% returns earn करते हैं तो आपको 1 करोड बनाने में 20 साल लगेंगे अगर आप invest करते रहेंगे तो अगले 5 साल में आप 1 करोड और add कर लेंगे और आपके पास 2 करोड रुपे हो जाएंगे और इसी तरह अगर आप same 12% returns पर same amount 10,000 पर मंथ invest करना continue रखेंगे तो आप यहाँ और भी कम समय में यानि 3 साल में 1 करोड रुपे और add कर लेंगे and you continue to do so तो आपने देखा कैसे 1 करोड जोडने में आपको 20 साल लगे लेकिन subsequent करोड के लिए significantly कम टाइम लगा अब मेरा यही मतलब था जब मैंने कहा था कि आप invested रहें और खुट decide करें कि आप कितना पैसा बनाएंगे time compounding effect allow करता है जहां आप interest पर interest कमाना शुरू करते हैं इससे बाद के सालों में आपके पैसे को higher pace से बढ़ने में मदद मिलती है तो market में आपका time horizon matter करता है अगर आप बड़ा कॉपस बनाना चाहते हैं next important factor is the rate of return so this is easy आपके returns जितने higher होंगे उतनी तेजी से पैसा given time period में accumulate होगा look at the table on your screen इससे पता चलता है कि आप different rate of returns के साथ 10 साल में कितना earn करेंगे तो 8% rate से आप 10 साल में 1.84 करोर्स accumulate करेंगे जबकि अगर rate of return 12% होता तो आप 2.32 करोर्स accumulate कर पाते और अगर आप 15% returns earn कर रहे होते तो आप 2.79 करोर्स accumulate कर लेते अब आप जिस टाइप के instrument में invest कर रहे हैं उसके basis पर आपके returns अलग अलग होंगे जैसे PPF 7.2% return offer करता है यह government guaranteed instrument है जिसमें risk 0 है एक और government backed scheme की सान विकास पत्र जो 5 years की lock-in के साथ आता है currently 7.5% का return offer कर रहा है 10 साल का SBI fixed deposit currently 6.5% का return offer कर रहा है और higher returns के लिए आप equity mutual funds consider कर सकते हैं अब क्यूंकि equity mutual funds की categories अलग-अलग है इनके returns भी बहुत अलग-अलग है अलग-अलग categories के equity funds के returns आपकी screen पर है अब जब मैं आपको यह returns दिखा रही हूँ यह higher returns tempting हो सकते हैं लेकिन इसे recommendation list ना माने आपको cautious रहने की जरूरत है आपको यह समझने की जरूरत है कि आपके पास available time horizon के basis पर किस type के funds suit करते हैं लेकिन यहाँ उलजने की जरूरत नहीं है आप ET money app पर investor personality assessment लेकर कुछ ही minutes में आसानी से इसका पता लगा सकते हैं आपको बस कुछ questions के answer देने होंगे और यह test आपको आपके investor personality के बारे में बताएगा और right investment choices के लिए भी आपको guide करेगा तो higher returns का मतलब है जादा पैसा लेकिन ध्यान रखें कि एक ही तरह के investment सबको suit नहीं करते हमने right mutual fund select करने पर भी videos बनाए हैं आप उन्हें इस वीडियो के बाद देख सकते हैं आए अब तीसरे important factor पर आते हैं और वो है कितना amount invest किया जाए rate of return की तरह आपका accumulation invested amount के साथ directly proportional होता है higher investment का मतलब है higher accumulation suppose यहाँ हम rate of interest को 12% पर रखते हैं so look at your screens जैसे ही हम investment amount बदलते हैं accumulated amount किस तरह change हो जाता है तो अगर आप मंतली 10,000 invest कर रहे हैं आप 10 साल में 12% की rate से 23,000,000 accumulate कर पाएंगे लेकिन अगर आप investment amount को increase करके 50,000 कर देते हैं तो आप 1 करोड से जादा का corpus बना लेंगे अब table को देखकर अगर आप सोच रहे हैं कि हर महीने इतना बड़ा amount invest करना possible नहीं है वेल आप चिंता ना करें एक ऐसी strategy है जहां आप small investment start कर सकते हैं और फिर भी next 10 years में एक बड़ा amount accumulate कर सकते हैं इस option को step up SIP कहा जाता है और ये पहली बार नहीं है जब हम इस पर discussion कर रहे हैं मैंने हमारे पुराने वीडियो में भी इस पर कई बार बात की है Coming back Step up SIP method में आप small sum से investment start करते हैं और हर साल इस investment amount को एक fixed percentage लेट से 10% से बढ़ाते हैं investment का ये तरीका आपको lower investment amount से start करने पर भी higher sum पाने में मदद कर सकता है Now look at your screen for the numbers तो मान लीजिए कि आप monthly 10,000 रुपे का investment start करते हैं और हर साल इस amount को 10% से बढ़ाते रहते हैं तो आप 10 years में लगभग 34 lakh रुपीज accumulate कर लेंगे अब अगर आप 10% के बजाए हर साल 15% amount बढ़ाते हैं तो 10 years में 41 lakh का corpus बना पाएंगे अगर आप 10 years की जगा 5 साल और ऐसा करते रहेंगे यानि total 15 years में आप 1 करोर 18 lakhs का corpus बना पाएंगे तो आपने देखा कि किस तरह छोटी शुरुआत करके लेकिन हर साल amount को बढ़ाते हुए आप long run में huge wealth बना सकते हैं बस आपको कही ना कहीं से शुरुआत करने की जरूरत है उस amount से शुरू करें जिसमें आप comfortable हों और जब भी आपको लगे कि आप इसे increase कर सकते हैं increase करना ना भूलें प्लान बनाएं और उसे rigorously follow करें और अपना S.I.P. amount बढ़ाने के लिए आप E.T. money आप पर जा सकते हैं जब आप E.T. money आपकी जरिये mutual funds में invest करते हैं तो ये आपको आपकी convenience के according किसी भी समय अपनी S.I.P. amount चेंज करने का option देता है E.T. money के तुरू आप 0% commissions पर किसी भी mutual fund में invest कर सकते हैं So this brings us to the end of the video हमारे चैनल को like and subscribe करना ना भूलें जल्द ही हम एक नए वीडियो के साथ मिलेंगे